हेलो फ्रेंड्स, kitchen Magic में आपका स्वागत है। फ्रेंड, जैसे आपको दिख रहा होगा ये है भुट्टे। भुट्टे तो सबको ही पता है, कोई इसे कुकड़ी भी कहता है, कोई भुट्टा भी कहता है। ये मैंने एक किलो भुट्टे लिए हैं। आप दो किलो, तीन किलो जितना भी आप लेना चाहें उतना आप ले। और इन सब भुट्टों को आज मैं आपको एक ही बार में इनकी अच्छे से भुनाई करना सिखाऊंगी। भुट्टों को देखते ही फ्रेंड हमारे दिमाग में सबसे पहले यही ख्याल आता है कि हाय घंटों घंटों हमें इसकी भुनाई करनी पड़ेगी, तब जाके ये रेडी होंगे खाने के लिए, कब जाके हम सबको देंगे, फिर अपने आप खाएंगे। पर अब ऐसा कुछ नहीं है। अब ऐसा मैजिक मैं आपको बताऊंगी कि आप एक ही बार में सारे भुट्टों की अच्छे से भुनाई करके और अपने परिवार के साथ बैठकर आप भी खा सकते हैं और उन्हें भी खिला सकते हैं। भुट्टों का तो आपको फ्रेंड पता ही है ये कितने पौष्टिक होते हैं और इसमें कितना प्रचुर मात्रा में फाइबर होता है। और वैसे भी अब बारिश का सीज़न चल रहा है, बारिश में भुट्टे सभी खाते हैं। अगर बारिश में भुट्टे नहीं खाए तो फिर क्या खाया। तो आइए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। मैंने हरे हरे भुट्टे लेके आई थी, पर अंदर से दो सही निकले हैं, दो थोड़ा कम दाने दानेदार निकले। अब इसमें फ्रेंड कुछ नहीं कर सकते, तो आइए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने ले लिया है फ्रेंड, मेरा है पाँच लीटर का कुकर। कुकर मैंने जो थोड़ा पुराना घर में यूज़लेस पड़ा रहता है वो ही लिया है। आप कैसा भी कुकर यूज कर सकते हैं, बस ये ध्यान रखिए जितना बड़ा कुकर होगा उतने ही ज़्यादा भुट्टे हम उसमें अच्छे से भून सकते हैं। इसके लिए मैंने थोड़ा सा देसी घी कुकर में डाला है। हो सके तो आप देसी घी ही डालना, देसी घी का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और कुकर को अच्छे से ग्रीस कर दिया है और भुट्टों को मैंने साबुत लगा दिया है। आप तोड़ के भी लगा सकते हैं। मेरे भुट्टे ज़्यादा बड़े नहीं थे तो ये साबुत ही आ गए हैं। बीच में से हम इनके दो या तीन टुकड़े भी कर सकते हैं। और आराम से कुकर भर कर आप बनाइए। मेरे तो एक किलो ही भुट्टे थे, आप दो या तीन किलो जैसे भी आपका हिसाब हो उतना आप लें। उसके बाद मैंने एक बर्तन लिया है, बाउल ले लो, कोई बर्तन ले लो, उसमें थोड़ा पानी डालेंगे। और उसके बाद एक हमने टॉवल लिया है। टॉवल ले लो, कपड़ा ले लो, कॉटन का होना चाहिए या जैसे तौलिया होता है उस हिसाब का होना चाहिए। कॉटन का हो बस, सूती टाइप का। इसको हम पानी में अच्छे से डिप कर लेंगे, भिगो लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें इसको अच्छे से गीला करना है, खूब अच्छे से, जब तक गीला करना है जब तक ये बिल्कुल अच्छे से गीला ना हो जाए। और फिर इसको हमें अच्छे से निचोड़ देना है, क्योंकि हमें इस कपड़े में, टॉवल में पानी की कोई आवश्यकता नहीं है। ये देखिए इस तरीके से पानी हमने सारा निचोड़ दिया है, एक बूंद भी पानी नहीं है, बस हमें इसको गीले करने से मतलब था। ये देखिए इस तरीके से।
अब कुकर में हमने जितने भी भुट्टे भरे हैं, एक किलो, दो किलो जितने भी हमने लेके आए हैं, उस हिसाब से हमने इन भुट्टों को इस कपड़े से कवर करना है। कपड़ा मैंने आपको बता ही दिया है, कोई पुराना किचन टॉवल हो, छल्ला हो या फिर कोई कॉटन का पुराना कपड़ा हो, आप कैसा भी यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से ढक देना है, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ। मैंने पूरे कवर कर दिए हैं भुट्टे इस तरीके से, ये देखिए। अब कुकर का ढक्कन लगाकर हम इसको गैस पर चढ़ा देंगे। गैस पर चढ़ाने से पहले मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगी। ये देखिए, मैंने गैस ऑन कर दिया है। गैस ऑन कर कर हमें जो आंच है वो तेज़ नहीं रखनी है, ना लो रखनी है, मीडियम रखनी है। और मीडियम आंच भी हम जब तक रखेंगे जब तक इसमें गैस ना बनने लग जाए। गैस बनते ही हमें गैस को कम कर देना है, हमें इसकी आंच कम कर देनी है। ये देखिए इस तरीके से। और ये 10 मिनट का प्रोसेस है, इतने हम मसाला बना लेते हैं भुट्टों पे लगाने का। इसके लिए लिया मैंने थोड़ा अमचूर पाउडर, थोड़ा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा नमक स्वाद अनुसार। मैं थोड़ा इसलिए बोल रही हूँ फ्रेंड, वो आप देख लेना आपको कितना मसाला बनाना है। थोड़ा काला नमक और थोड़ा गरम मसाला और थोड़ा भुना जीरा पाउडर। इसको अच्छे से हम छान लेंगे। जो इसमें गांठे या कुछ भी मोटे मसाले हैं उनको हम एक तरफ कर लेंगे। ये देखिए मसाला हमारा रेडी है। ये भुट्टों का मसाला स्पेशली तौर पे बनाया जाता है और इसको लगाने के बाद आप भुट्टों के स्वाद को देखना, बिल्कुल मार्केट के भुट्टे भी बिल्कुल फेल होंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो आइए अब चलते हैं अपने भुट्टों की ओर। 10 या 15 मिनट का प्रोसेस हो चुका है। हम इसकी गैस अपने आप ही निकलने देंगे, अपने आप ही फ्री होने देंगे, हमें निकालने की ज़रूरत नहीं है। अब ये पूरी अपने आप से गैस निकल चुकी है, ये देखिए। और अंदर का क्या हालचाल है, ये देखिए कितना धुआं निकल रहा है। हमारे भुट्टे कितने अच्छे तरीके से बने हुए हैं, ये देखिए अच्छे से हमारे भुट्टों की भुनाई हो गई है। घंटों घंटों का काम सिर्फ 10 मिनट में ख़त्म हो गया है।
पहले हमारी दादी नानी के टाइम में घंटों घंटों भुट्टों की बुनाई होती थी, पर फ्रेंड अब ऐसा नहीं रहा है। अब एक से एक ट्रिक आ गई है। ये देखिए, ना पानी की ज़रूरत है, ना रेत की ज़रूरत है और ना ज़्यादा गैस फूकने की ज़रूरत है। बहुत कम समय में आराम से एक साथ कई भुट्टे हम अच्छे से भुनाई कर सकते हैं उनकी। ये देखिए कितने गर्म है, कितने हॉट है, मेरे से उठाया भी नहीं जा रहा है। ये देखिए कितने अच्छे से भुने हैं ये, और जले भी नहीं है। सबसे बड़ी बात है कि भुट्टे भूनते हुए जल जाते हैं, जले भी नहीं हैं। ये देखिए कितने हल्के ब्राउन हुए हैं, कितने अच्छे से, और एक एक दाना हमारा अच्छे से भुना है और अच्छे से पका है। ये देखिए इस तरीके से। अब इसमें हम मसाला और नींबू लगाएंगे, जो कि हमने रेडी करके रखा हुआ है इस तरीके से। ये देखिए, और जब आपको भुट्टा खाना हो आप स्पेशली मसाला और नींबू उसी टाइम लगा के दें, पहले से बिल्कुल लगा के ना रखें, नहीं तो उसके टेस्ट में गड़बड़ हो जाएगी। ये देखिए मैंने सारे भुट्टों पे अच्छे से मसाला लगा दूंगी। और फ्रेंड आपको ज़रा आपको ये रेसिपी ज़रा सी भी पसंद आई हो, मैंने भुट्टों की भुनाई किस तरीके से की है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अपने लाइक डिसलाइक जो भी आपको अच्छा लगे वो भी ज़रूर दीजिएगा और कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा नीचे आके। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल का नाम है किचन मैजिक। ये देखिए फ्रेंड, भुट्टे हमारे रेडी हैं और सिर्फ 10 मिनट में देखिए मैं दाने निकाल के दिखा रही हूँ, कितने आराम से एक एक दाना निकल जाता है और आराम से खाया भी जाता है। धन्यवाद।